यह है आपके सामने क्लास 6 इंगलिज न्यू जैम्स रदना सागल लेसन नमबर 11 और हैंड फुल ओफ साल्ट की को सनांसोर एक्सकाइस किये वीडियो तो को सनमबर ए है यहां पर टिक दा करेक्ट उपसन पर्ष्ट है धानी एंड गोकुल वेर एनिक्सिया जानी मतलब वह क्योंकि उन्हें उस प्रोसेशन का काफी समय तक इंतिजार करना था तो उसके लिए इन्होंने प्रिपलेशन की थी नेक्स्ट है कोस नमबर 3 गोकुल फादर डिड नोट वांट धनी एंड गोकुल टू अंडर्टेक दा मार्च वीकोस वीकोस उनके फादर यह सोचते थे क हुई यह मार्च यानि यह जो जुलूस है यह चोटे बच्चों के लिए बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि इसमें बहुत ज्यादा चलना पड़ेगा नेक्स्ट है अब रीड़ दा सेंटेंस और आंसर दी कोसं स्कुले कोसर नमबर 1 जिसमें लाइन लिकी हुए है साल्ट वा यानि धानी ने यह क्यों पूछा वाट रिप्लाइड ही रिसीव और उसको क्या अंसर मिला कोसं भी का अंसर है ही वास एस्टोनिस्ट एड़ आइड़ ऑफ वोकिंग फोर डेस एंड़ डेस टू मेक साल्ट अबड़ी ही आस्चरे हुआ मताँ उसे थोड़ी हैरानी हो रही कि बापू एक नियम को गवर्मेंट द्वारा बनाई हुए नियम को तोड़ने वाले है जिसमें हमें टैक्स दिया जाता था उनका नमक खरीदने के लिए और वो खुद नमक बनाएंगे नेस्ट है कोसन नमबर सी सो दे वोक इट सीम एस इस इस इफ वहल ओ इंडिया वास वोकिंग विध देम अब ओसन है हुए वोक देम वाई लीट इस वोक नेक्स आंसर इसका धानी एंड कोकूल आलसो वोक अलोंग विट आ बिग क्राउड ओफ पीपल लेड बापू कोसन न वोक वास तो प्रोटेस्ट अगेंस्ट अन फियर लो ओफ अन फियर साल्ट टेक्स लिए लिए टू इंडियांस ठीक है तो यहां पर उस लोका उस नियम का जो बनाया हुआ था गौर्मेंट ने उसका विरोध करना था जिसमें ने नमक के उपर टेक्स देना पड़ता था वाइड इट सेम एस इफ देहोल ऑफ इंडिया वास वोकिंग विद देंडें ऐसा क्यों लग रहा था इसमें आंसर है इसमें कि इट सेंब्स दैट अट ऑल इंडिया वास वोकिंग विकोज देवर देयर वास एफ यूज क्राउड कंसिस्टिंग ऑफ पीपर ओल एजिस इनके जूलुस में समय ऑ तो रहे थे और ऑफ बढ़ीयों सभी आपके यूज को 000 किशोटी हो पड़े हो पूड़े हो सभी इनके जूलुस में सामविल हुरु वरे इसली ऐसा लग रहा था पीषैस पूरे इंडिया चाल रहा है प्सकिन नम्बर सीगैं सांसर में सार्भा अपना नमक खुद नहीं बना सकती। दे वेयर फोर्स टू बाई फ्रोम दी ब्रेटिस गॉवर्मेंट और इनको ये गॉवर्मेंट से ब्रेटिस गॉवर्मेंट से ही खरीदना होगा। नेक्स्ट मॉर एवर इवन दा पूरेस्ट पीजेंट से हैट टू पी असाल्ट टेक्स टू दी गॉवर्मेंट यहां तिक जो सबसे गरीब किसान लोग है उन्हें भी इस नमक का टेक्स्ट गॉवर्मेंट को देना पड़ता था। यह इनका रूल था ठीक है यह लोग बनाया हुआ था। कोस्ट नमबर सेक्ड डिस्क्राइब गांदी जी एस दबोई सो हिम की जब गांदी जी को उन बच्चों ने देखा तो उन्होंने किस तरीके से उन्हें देखा और उन्हें कैसे लगे गांदी जी दानी दानी सो दे बापुजी had a small face and a bald head. अब यहां पर धानी ने जब बापुजी को देखा तो उसे लगा कि जो बापुजी है उनका एक छोटा सा चेरा है और सीर पर बिल्कुल भी बाल नहीं है यानि वो गंजे हैं. He wore round spectacles and a watch swimming at his waist. यानि उसने उन्हें चस्में पहने हुए थे और एक कोई घड़ी है जो उनकी कमर से लटकी हुए थी. To him, Gandhi ji seems like an ordinary grandfather who should be sitting on a court under a city tree in a village. उनके लिए Gandhi ji बिल्कुल और साधारन से दादा जी जैसे थे जैसे कि उनके उमर के गांदी जी के उमर के इस समय एक पेड़ की छाओ में पेड़ की छाओ में चार पाई पे लेटी रहते हैं. Next है, Question No.3 How long did the man estimate it would take Gandhi ji to reach Gandhi? अब लिखा हुए है इसमांसर कि मतलब कितना चलो आंसर पढ़ते हैं. The man estimate that the walk from Sabarmathy to Ahmedabad to Gandhi on the Bombay coastline will take about 3 or 4 week. इसे साधान से बात है कि कितना समय लगाया हुआ था, मतलब लोगों ने अंदाजा लगाया कि सबरमती से दांडी तक पोचने में करीबन 3 to 4 weeks लग जाएंगे. Question number 4. Why did the villagers return to their villages? The villagers return to the villages because बापु did not want to leave their work. They were other who would take their places at every village and town they go through. ठीक है, मतलब कि villagers इसलिए वापस जा रहे थे, क्योंकि बापु नहीं चाहते थे, कि कोई भी अपना काम छोड़ कर जाए. क्योंकि वो बापु जिद जिद गाउं से जा रहे थे, वैसे भी वहाँ पे जुलूस में और भी लोग सामलित होजी ही जाते थे. तो ज़रूरी नहीं था कि हर कोई चले. Next है, think and answer में, first question, do you agree with Gandhi जी that the salt tax was unfair? Why? Yes, the salt tax was absolutely unfair because in their own country, Indians were not allowed to make their own salt. Not only were they forced to buy salt from the British, they were forced to pay tax. Even the poorest was not implemented exempted from the taxes. This is a simple answer, that the salt tax was absolutely not right, because all Indians had not allowed to make their own salt. All Indians had not allowed to make their own salt, and all of them had to pay tax. Also, they had to pay tax tax. This is a good question. Why do you think the procession was called White River? कि उस जलूस को White River क्यों कहा गया गया था? Answer इसमें, the procession was called White River because most of the people in the procession were clad in white khadi clothes. Like a river, the procession was flowing peaceful and moving forward gradually without stopping. The answer is that White River is why people are called White Khadi clothes. The procession was like this. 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 Question number 3. He is clever, it is not he or Bapu. Do you agree with this statement? Yes, Bapu had a brilliant idea. Nothing could have. The cause of people more than uniting the nation by making salt and breaking the law together. He was not only going to defy the salt law. He was going to convey the displeasure of the whole country to the British government. In this manner, he was leading the long march to freedom. He was told the truth. He was told the truth about what happened to people who made salt for the law. He was told the truth about it. In this manner in this manner, he was told the truth about the truth. Next, the answer is word study. The answer is complete after we are told he was word study. Here is the answer. Given below some English words, this word has synonymous that has come to English from various Indian languages. साम पर सांस कोसन लिखा हुआ है कि हाँ पे इन्होंने कुछ वर्ड्स दिये हुए हैं हमें वह वर्ड्स लिखने हैं जिन से ये इंग्लीज बनी हुए है मतलब इनमें से ये forest जहाँ आप देखोगे कि इंग्लीज में कुछ हिंदी के वर्ड्स लिए गए है उन वर्ड को हमें लिखना है जैसे इंगलीस में ही जंगल वर्ड हिंदी से लिए गया है ठीक है बोट को डिंग कहते हैं ये भी हिंदी वर्ड से लिए गया है रोब का मतलब होता है लूट और ये लूट वर्ड इंगलीस में भी यूस होता है और ये भी हिंदी से लिया गया है तो इसी के तरीके से हमने सारे आंसर इसमें लिख दिया है नेक्स्ट है गांदी जी वोक ओन फूर्ट वन कें ड्राइड अब आइसे कल ड्राइव और टेक अर ट्रेन है उनके से लिए भी पनाई हूई है ड्राइड नेक्स्ट है फिलिंद ब्लैंक्स विद और करेक्ट वर्प थम्धी ब्रेकर्ट आइड शहीं वर्प यहां पर लिखा आश़िए पर से मेक और मेक्स में से मेक यहां पर जुना गया ठीक है मैंने सभी आंसर यहां पर सामनी लिख दिया है कि कौन सा सही है इन में नेक्स्ट फिर है इसमें complete the web diagram the correct form of the verb यहां पर देख सकती हो मैं अब थोड़ी दिर में नेक्स्ट आंसर सोगने वाला हूं कि अग्सट है यह पिच्चर्स दी हुए होगी आपकी बुक में ठीक है इन पिच्चर्स को देखते हुए अब हमें आंसर स्फिल करने है आंसर कोशंस के आंसर देने है जैसलि यहां पर लिखा हुए सरीता दीवेदी लिव इन टैस सरीता दिर्वेदी की कहां रहती थी फतेपुर में सरीता देवी इस स्टूडेंट ओफ फाइन आर्ट एट अलाबाद यूनिवर्सिटी सरीता स्वादर इस एंड रिटायर आर्मी प्रोफेशनल सरीता पेंट एंड स्कल्च तो यहां पर हमने सभी इसके बारे में जानकारी इखटी करकर इसके आंसर को फिर कम्प्रीट किया है नेक्स्ट है स्पीकिंग पोर्शन में गिवन बिलो और सम वर्ड सिच्वेशन यहां पर इनके भी आंसर हमने लिख दिया है हर लाइन के नेक्स्ट है राइटिंग पोर्शन में इमेजिन यूर धानी राइटार डाइरी एंटरी डाइरी एंटरी फोर दी डे यू सो गांदी जी और मार्च विथ हिम पार्ट ओव दी वे तुमेक साल्ट यू कैन बिगें लाइक दिस ठीक है अब यहां पर हमें क्या है एक डाइरी एंटरी करनी है और सुरुवात के लिए इन्होंने थोड़ा सा क्लू भी दिया हुआ है और आगे हमें कम्प्लीट करना है तो यह यहां पर हमने थोड़ा सा इसमें से ही लिया है और फिर बाकी की लाइन ही हां से नीचे कंप्लीट कर दी है और यह diary entry इसी तरीके से कंप्लीट हो जाएगी आपकी मैं धीरे धीरे इसको भी सोगरता हूँ ओके तो यह last exercise थी इस last question था इस वीडियो का इसके साथ ही मैं आपको बता दूँ कि अगर आपने इस chapter का explanation नहीं देखा है तो वो आपको वीडियो के description में उसका link मिल जाएगा या फिर आप channel की playlist में जाकर सभी chapter की जितनी भी हम ले अभी chapter पड़े है उन chapter की सारी वीडियो आप playlist में जाकर देख सकते हैं आपको सभी chapter की explanation, question answer की exercise की वीडियो playlist में मिल जाएगी और वीडियो अच्छी लगी है तो like जरूर करना है thank you, have a nice day, bye